हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूं कि आप अच्छे होंगे। I am Naveen, welcome to my YouTube channel basic maths on tips. और इस वीडियो में मैं करने वाला हूं class eighth NCERT book exercise 3.1 का क्वेश्चन नंबर 7। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, इस क्वेश्चन में हमें एक फिगर दी हुई है, जैसे कि मैंने यहाँ पर फिगर ड्रॉ कर रखी है। तो यहाँ पर हमें x plus y plus z जो है वो किसके इक्वल होगा मुझे ये बताना है। यहाँ पर देखिए, सबसे पहले मैं क्या करूँगा, यहाँ पर यहाँ पर इस वाले एंगल के बारे में मुझे कुछ नहीं मालूम, तो इसको मैं वन मान लेता हूँ कि ये एंगल वन है मेरे लिए, ठीक है। यहाँ पर हमें दिया हुआ ये थर्टी डिग्री का है, ये नाइन्टी डिग्री का है, यहाँ पर ये पता नहीं है कित, कौन कितने डिग्री का एंगल है, तो मैं इसे, मैंने इसे वन मान लिया एंगल। तो सबसे पहले जैसे कि हमें पता है कि एक ट्रायंगल फॉर्म हो रहा है, तीन साइडों से क्लोज फिगर है, तो ट्रायंगल के इंटीरियर एंगल का सम जो है वो वन एटी डिग्री होता है। तो उसी का यूज करके मैं यहाँ पर एंगल वन जो है वो फाइंड आउट कर लेता हूँ पहले। तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ कि ninety degree plus thirty degree plus angle one, ये तीनों मिलाकर जो है वो वन एटी डिग्री के इक्वल होंगे। और वन एटी डिग्री के इक्वल क्यों होंगे? एंगल सम प्रॉपर्टी की वजह से। तो मैं यहाँ रीजन लिखूंगा इसका, एंगल सम प्रॉपर्टी। उसके बाद देखिए कि यहाँ पर हो जाएगा यहाँ one twenty, one twenty, ninety plus thirty करके, और plus angle one is equal to one eighty degree. अब जो ये वन ट्वेंटी उधर चला जाएगा, angle one is equal to one eighty minus one twenty. तो इस तरह से एंगल वन जो है वो मेरा आ जाता है सिक्सटी डिग्री। तो एंगल वन मेरा सिक्सटी डिग्री आ गया। अब देखिए, जैसे कि मैं यहाँ देख रहा हूँ कि ये एक स्ट्रेट लाइन है और ये दोनों एंगल जो है मिलाकर होंगे वन एटी डिग्री के। उस समय एंगल एक्स निकालूंगा। उसी तरीके से ये भी ये भी एक स्ट्रेट लाइन है और यहाँ पर एंगल वन और एंगल वाई जो है वो भी वन एटी डिग्री के इक्वल होंगे, लीनियर पेयर है। उसी तरीके से z plus thirty, यहाँ पर ये भी एक स्ट्रेट लाइन जा रही है, तो इस तरह से ये दोनों भी मिलाकर वन एटी डिग्री होंगे, जिससे मैं z निकालूंगा। उसके बाद मैं इन तीनों को प्लस करके x plus y plus z की वैल्यू जो है फाइंड आउट कर लूंगा। तो यहाँ पर मैं आगे इसको लिख लेता हूँ इस तरीके से कि यहाँ पर 90 डिग्री प्लस एंगल x जो है वो 180 डिग्री के इक्वल है, क्योंकि ये लीनियर पेयर है। तो एंगल x निकालने के लिए क्या करेंगे, 180 डिग्री माइनस 90 डिग्री। तो इस तरह से जो है एंगल x हमारा आ जाता है 90 डिग्री। उसी तरीके से मैं y और z भी फाइंड आउट करूंगा। तो यहाँ पर मैं इस तरह से लिख लेता हूँ इसको कि एंगल z plus thirty ये मिलाकर भी 180 डिग्री होगा, क्योंकि ये भी एक तरह का क्या है, लीनियर पेयर है, ठीक है। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ z, z और 30, देखिए है ना लीनियर पेयर, यहाँ पूरी स्ट्रेट लाइन जा रही है। तो इस तरीके से मैं इसको लिख सकता हूँ तो z निकालने के लिए, एंगल z निकालने के लिए क्या करेंगे, 180 डिग्री में से हम लेस कर देंगे 30 डिग्री को, तो इस तरह से ये आ जाता है मेरे पास 150 डिग्री। एंगल z जो है वो 150 डिग्री आ गया। अब हम निकाल लेते हैं जो कि y है, मुझे मालूम है, देखिए ये यहाँ पर जो स्ट्रेट लाइन जा रही है, ठीक है, तो 1 और y भी मिलाकर 180 डिग्री होंगे। तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ इसको कि angle 1 plus angle y जो है वो मिलाकर होगा 180 डिग्री, ये भी लीनियर पेयर है। अब उसके बाद एंगल 1 मैंने ऊपर निकाला था, देखिए मैं दिखा देता हूँ यहाँ पर कि एंगल 1 मैंने कितना निकाला था यहाँ 60 डिग्री, तो मैं 60 डिग्री पुट करूंगा एंगल 1 की जगह पर। तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ कि ये 60 डिग्री एंगल 1 की जगह पुट किया, y पता नहीं है मुझे अभी, तो y निकालने के लिए क्या करेंगे, 180 डिग्री में से लेस कर देंगे 60 डिग्री को, तो इस तरह से एंगल y जो आता है वो आता है 120 डिग्री। तो अब मुझे निकालना क्या था, मुझे निकालना था x plus y plus z किसके इक्वल होगा, यहाँ x plus y plus z किसके इक्वल है। तो देखिए x की वैल्यू जो है वो मैंने यहाँ निकाली थी, क्या आई थी 90 डिग्री, तो मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ इसको 90 डिग्री प्लस y जो है वो मैंने अभी अभी निकाला है जो कि है 120 डिग्री, और z मैंने ऊपर निकाला था, देखिए z जो है ये रहा 150 डिग्री, ठीक है, तो मैं यहाँ पर इसको लिख लेता हूँ कि 150 डिग्री है। और जब हम इन तीनों को ऐड करते हैं तो इन तीनों का ऐड करके जो हमारा सम आता है वो आता है 360 डिग्री। तो मैं ये कह सकता हूँ कि x plus y plus z का जो सम है वो क्या रहेगा, 360 डिग्री रहेगा। अब इसका सेकंड पार्ट कर लेते हैं, बी पार्ट। अब देखिए बी पार्ट मैंने जो है उसकी फिगर ड्रॉ कर ली है, तो यहाँ पर ये एंगल मुझे मालूम नहीं है तो मैं इसको एंगल 1 मान लेता हूँ। जैसे मैंने पीछे क्वेश्चन किया था जिसमें एंगल नहीं मालूम था तो उसे भी एंगल 1 मान लिया था, तो यहाँ पर भी इसको मैं एंगल 1 मान लेता हूँ। अब यहाँ पर देखिए ये चार साइडों से क्लोज फिगर है, 1 2 3 4, तो ये क्वाड्रिलेटरल, क्वाड्रिलेटरल के सारे इंटीरियर एंगल का जो सम होता है वो हमेशा होता है 360 डिग्री। तो यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ कि angle 1 plus 60 degree plus 80 degree plus 120 degree, ये सभी मिलाकर जो है वो 360 डिग्री के इक्वल होंगे। क्यों? एंगल सम प्रॉपर्टी की वजह से। ये आपको रीजन लिखना बहुत जरूरी है। एंगल सम प्रॉपर्टी की वजह से 360 होंगे। इससे मेरा एंगल 1 जो है फाइंड आउट हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ कि एंगल 1 प्लस, अब मैं इन तीनों को यहाँ सम कर लेता हूँ, तो ये मेरा सम जो आएगा वो आएगा यहाँ पे 260 degree is equal to 360 यहाँ पर।
अब यहाँ पर angle one is equal to three sixty degree minus two sixty degree, तो इस तरह से ये आ जाता है मेरे पास हंड्रेड डिग्री। तो मेरा एंगल वन जो है वो यहाँ पर ये आ गया मेरे पास हंड्रेड डिग्री का, ये हंड्रेड डिग्री आ गया। अब उसी तरह से देखिए ये स्ट्रेट लाइन है तो वन और डब्ल्यू मिलाकर वन एट्टी होंगे। उसी तरह से ये भी स्ट्रेट लाइन है तो सिक्सटी प्लस जेड मिलाकर भी वन एट्टी होगा। और उसी तरह से ये भी एक स्ट्रेट लाइन है तो एट्टी प्लस वाई मिलाकर भी वन एट्टी होगा, और यहाँ पर वन ट्वेंटी प्लस एक्स मिलाकर भी वन एट्टी डिग्री होगा। लीनियर पेयर होंगे ये सारे। इससे मैं सारे जो हैं एक्स वाई जेड और डब्ल्यू फाइंड आउट कर लूंगा। उसके बाद मुझे इसका सम निकालना है। यहाँ पर देखिए यहाँ लिखा है x plus y plus z plus w किसके इक्वल होगा, तो मैं इसको आगे सॉल्व कर लेता हूँ। तो सबसे पहले मैं यहाँ लिख लूंगा कि एंगल वन प्लस डब्ल्यू जो है वो इक्वल है वन एटी डिग्री के, क्यों है, लीनियर पेयर की वजह से। तो एंगल वन मेरा यहाँ पर हंड्रेड आ गया, डब्ल्यू मुझे मालूम नहीं है अभी यहाँ, तो डब्ल्यू निकालने के लिए मैं क्या करूँगा, वन एट्टी माइनस हंड्रेड, यानी कि मेरा डब्ल्यू आ जाता है एट्टी डिग्री। उसी तरीके से अब मैं मैंने यहाँ पर निकाल लिया है यहाँ, ठीक है, डब्ल्यू कितना है। उसी तरह से मैं वन ट्वेंटी प्लस एक्स ये मिलाकर जो है वन एटी डिग्री के इक्वल होगा, क्योंकि लीनियर पेयर है। तो मैं ऐसे लिख लेता हूँ कि x plus one twenty degree जो है वो इक्वल है वन एटी डिग्री के, और ब्रैकेट में इसका रीजन कि ये लीनियर पेयर है इसीलिए। तो x निकालने के लिए one eighty degree minus one twenty degree, तो इस तरह से ये आ जाता है मेरे पास सिक्सटी डिग्री। इस तरीके से मैं निकाल लेता हूँ y। देखिए y के लिए भी मुझे क्या करना है, एट्टी प्लस वाई जो है वो मिलाकर होगा वन एटी डिग्री, क्योंकि ये एक लीनियर पेयर है, स्ट्रेट लाइन जा रही है। तो एट्टी प्लस वाई मैं यहाँ लिख लेता हूँ कि एट्टी डिग्री प्लस वाई जो है वो मिलाकर है वन एटी डिग्री के इक्वल, और ब्रैकेट में इसका रीजन कि ये लीनियर पेयर है। तो y निकालने के लिए वन एट्टी माइनस एट्टी यानी कि हंड्रेड डिग्री, y जो आ जाता है वो हंड्रेड डिग्री आ जाता है। उसी तरीके से अब y निकल गया तो हम यहाँ निकाल लेंगे z, तो z plus sixty भी यहाँ पर वन एट्टी होगा, तो उसी का मैं यूज करूंगा यहाँ पर कि z plus sixty is equal to one eighty degree bracket में लीनियर पेयर, और यहाँ z निकालने के लिए one eighty degree minus sixty degree यानी कि वन ट्वेंटी डिग्री हमारे पास z आ गया। अब देखिए सभी जो है मुझे मिल चुके हैं, तो अब मुझे निकालना है x plus y plus z plus w की वैल्यू, ठीक है। वो मैं यहाँ पर निकाल लेता हूँ। देखिए मैं लिख लेता हूँ, यहाँ क्वेश्चन में मुझे यहीं पर दिया हुआ, तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ कि x plus y plus z plus w। अब देखिए यहाँ पर x जो है वो कितना था मेरा, यहाँ पे मैं अगर देखूँ तो x मेरा यहाँ पर आ रहा है 60 डिग्री का, ठीक है। तो मैं यहाँ 60 लिख लेता हूँ कि 60 डिग्री है। उसके बाद y, y को अगर हम देखें यहाँ पर तो देखिए y जो है वो ये रहा 100 डिग्री आ रहा है, तो मैं y पुट कर लेता हूँ यहाँ पर कि ये है मेरे पास 100 डिग्री। Z देखिए, अगर z देखें तो z सबसे नीचे निकाला था मैंने, z आ रहा था यहाँ पर मेरे पास ये रहा 120 डिग्री, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इसके लिए लिख लेता हूँ कि ये 120 डिग्री है। उसी तरह से W अगर हम देखें तो W हमारे पास देखिए ये आ रहा कि 80 डिग्री, तो इसको मैं 80 डिग्री यहाँ पुट कर लेता हूँ। और इसके बाद इन सभी को आपस में ऐड किया जाएगा, तो ये ऐड कर कर जो आएगा वो आता है हमारे पास 360 डिग्री। तो अगर आपने एक बात नोट की हो, आपने देखा हो कि पीछे जो था वो ट्रायंगल था, उसमें भी एक्सटीरियर एंगल का सम 360 आया था, जबकि यहाँ पर ये क्वाड्रिलेटरल है और क्वाड्रिलेटरल के एक्सटीरियर एंगल का सम जो है वो भी 360 आया है। तो मैं आपको अगर बताऊं तो मैं आपको ये बता सकता हूं कि कोई भी पॉलीगन जो है उसके जो एक्सटीरियर एंगल का सम होता है वो हमेशा ही 360 डिग्री होता है, ठीक है। तो इसीलिए वहां पर भी 360 आंसर आया था और यहाँ पर भी 360 आंसर आया। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नए क्वेश्चंस लेकर। तब तक आप प्रैक्टिस कीजिए और इम्प्रूव कीजिए अपनी मैथ्स। Good bye.